दोस्तों C++ के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज का हमारा टॉपिक है While Loop. देखो लास्ट वीडियो में हमने लूप कॉन्सेप्ट को समझा था और लूप का क्या रोल प्ले है उस टर्म को भी क्लियर किया था। इसके साथ ही हमने फॉर लूप का सिंटैक्स देखा, फॉर लूप की मदद से आप कैसे टेबल प्रिंटिंग कर सकते हो, कैसे काउंटिंग लिख सकते हो वो भी हजार तक, उस पॉइंट को भी क्लियर किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप उसे पहले जरूर देखें, उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू करें, ये आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि लास्ट वीडियो में हम फॉर लूप को कवर कर चुके थे, तो आज के इस वीडियो में हम While Loop को कवर करेंगे। सबसे पहला टर्म हम समझेंगे कि While Loop का सिंटैक्स कैसे वर्क करता है, दूसरा While Loop की मदद से हम काउंटिंग प्रिंटिंग करेंगे, और तीसरा While Loop की मदद से हम टेबल प्रिंट करेंगे, वो भी मैनुअल, और दूसरा हम यहाँ पे यूजर इंटरफेस के साथ भी टेबल प्रिंट करना सीखेंगे While Loop की मदद से। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपको ये वीडियो और C++ का कोर्स पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे मैंने While Loop का जो सिंटैक्स है वो लिखा हुआ है। अब सबसे पहले अगर हम While Loop की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है इनिशियलाइज। सबसे पहले हम While Loop में क्या करते हैं कि जो भी हमारा वेरिएबल है उसके अंदर हम वैल्यू को असाइन करते हैं ताकि जो हमारा लूप है वो स्टार्ट हो सके। इसके बाद हम while लिखते हैं जो कि as a part of keyword है। उसके बाद ब्रैकेट के अंदर हम यहाँ पे कंडीशन लिखते हैं कि जो भी लूप मैं चला रहा हूं वो किस कंडीशन के बिहाफ पे चला रहा हूं। इसके बाद हम लिखते हैं स्टेटमेंट, जो भी मुझे सेट ऑफ कोड प्रिंट कराना है, और उसके बाद इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट। अब ये तो नॉर्मली सिंटैक्स है, इसके बिहाफ पे अगर हम प्रैक्टिकल की बात करें तो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट बोला है इनिशियलाइजेशन। तो यहाँ पे इसका एग्जाम्पल है जहाँ पे मैंने क्या किया है कि मैंने एक डेटा टाइप लिया जो कि है इंट, और एक वेरिएबल लिया जो कि है ए, जिसके अंदर मैंने वन को स्टोर किया। अब यहाँ पे जो मैंने कोड लिखा है, पहले आप ये समझ लो कि कोड है किस चीज का, तब इसको समझने में थोड़ा और ज्यादा ईजी होगा। हमारे यहाँ पे टास्क ये है कि लूप की मदद से मैं एक से लेके दस तक काउंटिंग प्रिंट करना चाहता हूँ। उसके लिए हम यहाँ पे While Loop का जो कोड है वो यहाँ पे यूज करने वाले हैं। अब यहाँ पे मैंने सबसे पहले क्या किया कि मैंने एक डेटा टाइप मेंशन किया जो कि है इंट, एक वेरिएबल लिया जो कि है ए, और उसके अंदर मैंने वन को स्टोर किया। वन को क्यों स्टोर किया? ताकि मैं वन से अपना लूप चलाना शुरू करूं। वन टू थ्री फोर, तो वन से हमारा जो बेस है वो शुरू होगा और वो दस तक हमें लिखना है। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट हम आता है वाइल, जो कि हमने लिखा वाइल। इसके बाद ब्रैकेट के अंदर हम देंगे कंडीशन। आप यहाँ पे देखोगे वाइल लिखा, फिर क्या है कंडीशन। अब यहाँ पे लूप में हम करते क्या है कि हम यहाँ पे एक ही कोड को बार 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 प्ले करते हैं, जिसके बिहाफ पे हम उसे मल्टीपल टाइम्स यूज कर पाते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं कि इस लूप को एक कंडीशन दे रहा हूं कि अभी जो ए की वैल्यू है वो है वन, और ए की वैल्यू आपको हर एक राउंड में प्रिंट करते हुए तब तक चलाना है जब तक ये 10 से छोटा है या 10 के बराबर है, और हर एक राउंड में यहाँ पे ए की वैल्यू को बढ़ाना है। अब यहाँ पे ये चीज आई थिंक कि शायद आपको थोड़ा कंफ्यूज कर रही हो, तो इसे जरा आसान भाषा में समझते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसे इरेज कर रहा हूँ, जो भी यहाँ पे हमने थोड़ा सा स्टफ कर दिया है। देखो यहाँ पे एक पॉइंट पे ध्यान देना। सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे ए लिखा वन और मैं यहाँ पे लिखता हूँ while a less than equal है टेन के। ये क्या है, मेरी कंडीशन है। तो यहाँ पे मैंने ए की वैल्यू वन मेंशन की है, तो यहाँ पे ए का मतलब क्या है, वन। अब यहाँ पे चेक करो कि वन जो है वो लेस देन इक्वल टेन है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो वन है वो दस से छोटा या बराबर है। तो हमारा जवाब है कि वन दस से छोटा है, यानी कि जो ए है वो दस से छोटा है। अब यहाँ पे हमारी कंडीशन चेक हो गई, मैच कर गई, तो कंडीशन मैच कर गई, तब ये वाला जो कोड है वो चलेगा। इस कोड में सबसे पहले इसने क्या बोला, सी आउट लिखा और ए की वैल्यू को प्रिंट किया। ए में क्या है, वन है, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हो जाएगा, वन प्रिंट होगा। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट टर्म क्या है, इंक्रीमेंट। इंक्रीमेंट का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे वन की वैल्यू प्रिंट करने के बाद इस वन की वैल्यू यानी कि जो ए की वैल्यू है उसको ये इंक्रीज करेगा एक लेवल। तो यहाँ पे वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। यहाँ पे वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू। और जब ये नया राउंड चलेगा तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है, अब टू है। अब यहाँ पे हम आते हैं वाइल में, कंडीशन चेक करते हैं, तो अब ए के अंदर कौन सी वैल्यू है, टू है, पहले वन थी अब क्या है, टू। दोबारा से चेक करेगा तो चेक करता है तो ये टू जो है वो लेस देन है टेन के, यानी जो दो है वो दस से छोटा है। हमारी कंडीशन मैच हो रही है, तो हमारी कंडीशन मैच हो रही है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ए की वैल्यू जो टू है उसको प्रिंट करेंगे। फिर यहाँ पे इसको इंक्रीमेंट करेगा, फिर एक राउंड ऊपर जाएगा, अब ए की वैल्यू क्या है, थ्री। फिर यहाँ पे चेक किया, अभी भी ये दस से छोटा है, फिर इसने थ्री प्रिंट किया। ऐसे करते करते लूप चलता रहेगा और जब ए की वैल्यू यहाँ पे नौ पहुंचेगी, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, नौ, तब ये कंडीशन चेक करेगा तो ये देखेगा कि नौ भी दस से छोटा है, तो इस तरीके से क्या करेगा, यहाँ पे नौ को प्रिंट करेगा। फिर एक राउंड बढ़ेगा और ए की वैल्यू क्या आ जाएगी अब, दस। यहाँ पे मैं इस पोर्शन को इरेज कर रहा हूं, यहाँ पे ए की वैल्यू अब क्या हो जाएगी, दस हो जाएगी। अब यहाँ पे हम कंडीशन चेक करते हैं, ए की वैल्यू क्या है, दस। क्या दस दस से छोटा है? जवाब होगा नहीं, तो हमारा ये वाला जो कंडीशन वो मैच नहीं कर रहा। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज और लिखी है जो क्या है, इक्वल, तो दस और दस आपस में बराबर है, तो फिर से मेरी कंडीशन मैच कर गई। और फिर से मैं यहाँ पे ए की वैल्यू को प्रिंट कराऊंगा और यहाँ पे दस प्रिंट हो जाएगा। ए की वैल्यू बढ़ी, अब यहाँ पे ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्यारह। अब यहाँ पे जब ये कंडीशन चेक करेगा, क्योंकि ए की वैल्यू ग्यारह है तो ना ये दस से छोटा है और ना ये दस के बराबर है, तो अब ये हमारी कंडीशन मैच नहीं हुई। और क्योंकि अब हमारी कंडीशन मैच नहीं हुई तो ये लूप चलना बंद हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पे इन कोड्स को प्रिंट नहीं करेगा, ये जो हमारा लूप है वो यहीं पे चलना बंद हो जाएगा और इसलिए हमारा वन से लेके टेन तक ये प्रिंट करेगा। तो लूप्स का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो ये है कि आप यहाँ पे एक बेस वैल्यू लेते हो कि आपको लूप कहाँ से चलाना है। दूसरा, हम एक कंडीशन लेते हैं जिससे ये पता चलता है कि ये लूप कहाँ तक चलेगा।
इसके बाद हम इसमें इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट लेते हैं, जिसकी मदद से ये जितनी बार चल रहा है उसमें मुझे उसकी वैल्यू बढ़ानी है। यानी इस राउंड में वन है, फिर इंक्रीमेंट हुआ तो टू, फिर इंक्रीमेंट हुआ तो थ्री, फिर इंक्रीमेंट हुआ तो फोर। इस तरीके से हर राउंड में मुझे ए की वैल्यू या जो भी हमने वेरिएबल लिया है उसकी वैल्यू को हम बढ़ाते हैं और तभी हमारा लूप वर्क करता है। यहाँ पे मैंने कंडीशन लिखा है ए लेस देन इक्वल है टेन के, इसलिए दस तक प्रिंट होगा। इसी की जगह अगर मैं कंडीशन डाल दूं ए लेस देन इक्वल है हंड्रेड के, तो वो हंड्रेड तक प्रिंट हो जाएगा। तो ये पावर है लूप का। तो अब इसी चीज को हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं टर्बो सी में, जहां पे ये चीज आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे आप देख पा रहे हो कि जो बेसिक सेट ऑफ सिंटैक्स हमारा वो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे मुझे सबसे पहले क्या करना है, मुझे यहाँ पे करना है इनिशियलाइज। तो इनिशियलाइज करने के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक डेटा टाइप लेते हैं जो कि है इंट, और इंट के अंदर हम एक वेरिएबल लेते हैं जो कि है ए, और इसके अंदर हम वन को यहाँ पे इनिशियलाइज कर देते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट हम क्या है कि हम यहाँ पे लिखेंगे वाइल। मैं स्पेस दे देता हूँ, थोड़ा सा आपको देखने में ज्यादा बेटर लगेगा। तो हमने यहाँ पे लिखा वाइल, इसके अंदर हम दे देंगे अपनी कंडीशन। तो हमारी कंडीशन क्या है कि जो ए है वो लेस देन है इक्वल है टेन के, यानी कि ये जो लूप है वो कब तक चलेगा, जब तक ये लेस देन या इक्वल है टेन के तब तक ये हमारी कंडीशन मैच होती रहेगी। जैसे ए की वैल्यू इस कंडीशन को ब्रेक कर देती है, यानी कि ए की वैल्यू ग्यारह हो जाती है और ये टेन के ना लेस देन है ना इक्वल है, तब ये लूप चलना बंद हो जाएगा। फिर हमने दिया यहाँ पे curly bracket as a part of syntax, और यहाँ पे इसके अंदर हम लिखेंगे सी आउट, और यहाँ पे सिंपली ये ऑपरेटर देके हम यहाँ पे ए की वैल्यू को प्रिंट करेंगे। इसके बाद एंटर करते हैं, और क्योंकि हर एक राउंड में मुझे ए की वैल्यू को बढ़ाना है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए प्लस प्लस, सिंपल। फिर हमने F9 किया, प्रोग्राम हमारा सक्सेस। कंट्रोल F9 करेंगे, आप देखोगे one two three four five six ten तक यहाँ पे आ गया। लेकिन ये कैसे आ रहा है, ये आ रहा है हॉरिजॉन्टल, तो हमें ये देखने में काफी ज्यादा अजीब लग रहा है, ऐसा लग रहा है एक नंबर लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सिंपली हम इससे ये बोलते हैं कि एक वैल्यू ए की प्रिंट करने के बाद ये एक लाइन ब्रेक दे दे। तो इसके लिए हम ये ऑपरेटर दोबारा से देंगे, डबल कोट्स के अंदर में सिंपली हम लिख देंगे स्लैश एन। हमने किया कंट्रोल F9, और अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि वन से लेकर टेन तक जो हमारी वैल्यूज है वो यहाँ पे प्रिंट हो गई है। इसी की जगह जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मैं यहाँ पे टेन की जगह हंड्रेड कर दूं और कंट्रोल F9 कर दूं तो अब यहाँ पे हंड्रेड तक हमारी काउंटिंग यहाँ पे आ जाती है, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो यहाँ पे सारा गेम क्या है, इसके सिंटैक्स को समझना। यहाँ पे कंडीशन कैसे आप यूज कर पाओगे, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट आपको कैसे यूज करना है, वो पॉइंट आपके लिए समझना जरूरी है। अगर आप ये समझ गए तो उसके बाद इसमें कोई भी बिग डील नहीं है। एग्जाम्पल के लिए अभी हमने एक से दस तक यहाँ पे प्रिंट किया, यानी कि हम नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, वन टू थ्री और इस तरह से टेन तक। अब यहाँ पे अगर मैं इंक्रीमेंट की जगह डिक्रीमेंट यूज करूं, फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आता हूँ और ए की वैल्यू मैंने टेन ले लिया, मुझे क्या करना है कि दस से लेके एक तक प्रिंट कराना है, पहले दस फिर नौ फिर आठ फिर सात फिर छह, इस तरीके से मुझे प्रिंट कराना है। तो मैंने ए की वैल्यू क्या ले ली टेन।
और मैं बोलता हूँ कि ये लूप तब तक चलना चाहिए जब तक ये 10 के ग्रेटर देन या इक्वल है 1 के, यानी कि ए ग्रेटर देन इक्वल है 1 के। अब ए के अंदर क्या है, 10 है, तो जाहिर सी बात है वो ग्रेटर देन है 1 के, तो हमारी कंडीशन मैच होगी और यहाँ पे ए की वैल्यू को ही प्रिंट करेगा। इसके बाद यहाँ पे क्योंकि ये 10 है और मुझे इसको डिक्रीज करना है, पहले 10 फिर 9 फिर 8, तो मुझे डिक्रीज करना है, नीचे की तरफ आना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे कौन सा ऑपरेटर यूज करेंगे, हम यहाँ पे यूज करेंगे डिक्रीमेंट ऑपरेटर। तो पहले मैंने ए प्लस प्लस दिया था तो ये ऊपर की तरफ बढ़ा रहा था, यानी कि अगर ये 10 है तो इसको 11, 12, 13 बढ़ाएगा। और अब मैंने डिक्रीमेंट किया है तो इस राउंड में 10 है, अगले राउंड में 9 होगा, फिर 8, फिर 7, फिर 6। अब मैं कंट्रोल एफ नाइन करता हूं तो आप देखो 10, 9, 8, 7, 6 इस तरह से ये आ रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे सारा गेम क्या है कि आप सिंटैक्स को कैसे समझ पाते हो, कितना समझ पा रहे हो आप सिंटैक्स को, कैसे आपको उसके साथ प्ले करना है, वर्क करना है, तो वो उतना आपके लिए ईजी हो जाएगा। और ये चीज तभी पॉसिबल होगी जब आप इसके साथ प्रैक्टिस करोगे। सिर्फ वीडियो देखने से, नोट्स बनाने से चीजें नहीं होंगी। आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपका कोड अच्छा होगा, अंडरस्टैंडिंग बेस पे भी और वर्क बेसिस पे भी। अब यहाँ पे बात करते हैं कि हमारा यहाँ पे एक टास्क है, मैं इसे पहले की तरह कर रहा हूँ फिलहाल। तो हमने यहाँ पे लिखा 1 और यहाँ पे ऑपरेटर मैं पहले की तरह कर देता हूँ लेस देन 10 के, और यहाँ पे हम इस ऑपरेटर को भी चेंज करते हैं। हम एक बार चेक कर लेते हैं हमारा आउटपुट सही आ रहा है नहीं, तो 1 से 10 तक प्रिंट हो रहा है। अब यहाँ पे हमारा एक टास्क है। टास्क ये है कि मुझे यहाँ पे टेबल प्रिंट कराने हैं। अब वो टेबल 2, 4, 6, 5, 7 कोई सा भी टेबल हो सकता है, हमें प्रिंट कराना है। तो यहाँ पे देखो पॉइंट को समझो, मैंने यहाँ पे 1 से 10 तक लिखा हुआ है। अब अगर आपने पहले की वीडियो देखी है तो ये चीज आपको ऑलरेडी पता होगी, लेकिन फिर भी अगर कोई न्यू व्यूअर है तो उनके लिए हम इस चीज को क्लियर करते हैं। तो देखो यहाँ पे मैंने 1 से 10 तक लिखा है। अब अगर मैं किसी भी नंबर को यहाँ पे से मल्टीप्लाई करूँ तो उसका टेबल आ जाएगा। जैसे अगर मैं 2 लिखूं तो 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, 2 5 जा 10। इसी तरीके से अगर मैं 5 कर दूं तो 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15। तो कुल मिला के मुझे करना क्या है कि ये जो ए की वैल्यूज यहाँ पे प्रिंट हो रही है इसके साथ मुझे उस नंबर को मल्टीप्लाई करना है जिसका टेबल मुझे चाहिए। तो मैं यहाँ पे सिंपली आता हूँ और मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ 3 को। अगर मुझे 3 का टेबल चाहिए तो हम क्या करेंगे, multiply with 3, control F nine किया और यहाँ पे 3 का टेबल आ जाएगा। इसी की जगह अगर मैं यहाँ पे 5 लिख दूं और कंट्रोल एफ नाइन करूँ तो यहाँ पे 5 का टेबल आ जाएगा। और इसी की जगह अगर मैं यहाँ पे 7 लिखूं, कंट्रोल एफ नाइन करूँ तो यहाँ पे 7 का टेबल आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर मुझे इसे यूजर इंटरफेस के साथ करना है तो ये हम कैसे करेंगे, मतलब मैं ये चाहता हूँ कि यूजर यहाँ पे आए, कोई भी नंबर उसने डाला और उस नंबर का टेबल बन गया। तो इसके लिए हमें बस एक छोटा सा काम करना है, वो क्या है कि ये जो वैल्यू है इसे हमें एज एन इनपुट लेना है और इसका डेटा एक वेरिएबल में हमें स्टोर करना है। कहने का मतलब क्या है कि हमने यहाँ पे एक वेरिएबल लिया है इंट ए, हम कोमा करते हैं, एक वेरिएबल ले लेते हैं जो कि है टेबल, एंटर करेंगे और यहाँ पे मैं यूजर को एक कमांड देता हूँ कि एंटर डिजिट फॉर टेबल। हमने लिखा डबल कोट्स में किया इसको क्लोज, और यहाँ पे आते हैं, हमने लिखा यहाँ पे सिन। सिन हम किस लिए यूज करते हैं, इनपुट लेने के लिए। तो सिन लिखते हैं, यहाँ पे ऑपरेटर देते हैं और यहाँ पे हम टेबल के अंदर में जो भी यूजर वैल्यू देगा वो हम टेबल के अंदर स्टोर कर लेते हैं। और यहाँ पे जो हमने मैनुअल एक वैल्यू लिखा हुआ है इसको हम हटाएंगे और यहाँ पे इस वेरिएबल को दे देंगे। कंट्रोल F9 करेंगे, एंटर डिजिट फॉर टेबल, मैंने यहाँ पे लिखा सेवन, प्रेस के एंटर और सेवन का टेबल आ जाएगा। इसी की जगह अगर मैं दोबारा कंट्रोल F9 करूं और मैं यहाँ पे मान लो कि देता हूँ ट्वेंटी थ्री, एंटर किया तो ट्वेंटी थ्री का टेबल यहाँ पे आ जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे सारा गेम क्या है कि हमने यहाँ पे एक टेबल करके वेरिएबल ले लिया, उसके अंदर हम बस इनपुट ले रहे हैं यूजर से और उसी इनपुट को हम यहाँ पे वेरिएबल की मदद से ला रहे हैं ए के साथ मल्टीप्लाई करके, जिसके भी यहाँ पे हमारा टेबल आ रहा है। सो, आपको बस करना क्या है, आपको इसकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपका कोड अच्छा होगा और उतना ज्यादा ये जो कॉन्सेप्ट है वो आपको और अच्छे से क्लियर होगा। आशा करता हूँ कि ये जो tutorial है वो आपको पसंद आया होगा और While Loop कैसे वर्क करता है ये टर्म भी आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।